हाँ, ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट होगा अगर आप मार्क्स गेन करते हो। कौन बिहार के लोग, हर जगह इंडिया से कहीं के भी लोग हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। तो जस्ट यहाँ पे देखना है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सम फीस है वो 300 for general. Hey everyone, welcome to the new video. और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि यूपी में जो polytechnic का form निकलता है वो रिलीज़ हो चुका है और कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है, कैसे आपको एडमिशन लेना है, क्या क्या प्रोसेस होगा, कितने कट ऑफ जाएंगे, कैसे नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा, कैसे आपको मार्क्स बताए जाएंगे कि आपका इतना मार्क्स है और आपको क्वालिफाई हुए हैं एग्ज़ाम के लिए या नहीं। तो ये सारा डिटेल आपको इस वीडियो में मिलेगा और वीडियो एंड तक देखिएगा। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे और बताता हूँ कि कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है और क्या क्या डिटेल आपको समझना बहुत ज़रूरी है। तो वीडियो को प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आपको जो ये PDF दिख रहा है इसमें आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा कि परीक्षा कब है, कितने तारीख से कितने तारीख तक होगा और कितना फ़ीस आपको जमा करना है। वैसे तो मैं बता दूं कि आपको सिर्फ 200 और 300 रुपीज़ पे करना है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के टाइम पे। कब से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है वो भी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि 8 तारीख से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है और लास्ट डेट जो है आपको यहाँ पे दिख रहा होगा 29 फरवरी तक जाएगा और स्टार्ट जो है 8 जनवरी को स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, आपको यहाँ पे जो वेबसाइट पे परीक्षा प्रवेश पत्र जो होता है एडमिट कार्ड आपको 10 तारीख तक उपलब्ध करा दिया जाएगा। नेक्स्ट जो है एग्ज़ाम का जो डेट है वो 16 मार्च से आपको एग्ज़ाम हो जाएगा 22 मार्च तक। यहाँ पे आपको मैंने पहले ही बता दिया था। फॉर्म कैसे फिलअप करना है तो आप ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हो इस वेबसाइट पे जाके। मैं अभी फॉर्म फिलअप करके आपको बता दूंगा कि कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है। और यहाँ पे आप नीचे जाओगे तो आपको कॉलेजेस के नाम दिखेंगे, कौन कौन सा कॉलेज में आप अप्लाई कर सकते हो। तो इस वीडियो में बने रहे और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, because मैं ऐसे अपडेट्स आपके लिए लाता रहूँगा। और जो भी यूपी से बिलोंग करते हैं, जो भी बिहार से बिलोंग करते हैं, सबके लिए सारा प्रोसेस आपको कैसे कैसे एडमिट कार्ड मिलेगा, कितना मार्क्स आपको क्वालिफाई करने को मिलेगा, कौन से कैटेगरी के लिए कितना कट ऑफ होगा, सारा डिटेल आपको मिलेगा यहाँ पे। लेकिन अभी इस PDF में वो सब नहीं लिखा है, बट आपको यहाँ ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट होगा अगर आप मार्क्स गेन करते हो, कौन से सेशन में गेन करते हो, इसको मैं एक अच्छे से वीडियो बना के आपको बताऊंगा और समझाऊंगा कि कैसे आपको कितना मार्क्स लाना है। तो चलते हैं पहले सबसे पहले कि कहाँ कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है। तो मैं बता दूँ कि जस्ट आपको यहाँ पर इस वेबसाइट पर आना है। मैं बता दूँ स्टार्टिंग से मैं चल के दिखा देता हूँ कैसे आपको जाना है। यहाँ पर लिखना है JEUP upadmission.nic.in। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा फर्स्ट वेबसाइट, जो फर्स्ट में आपको खुलेगा, जो फर्स्ट वेबसाइट आपको दिख रहा होगा, काफ़ी सिक्योर वेबसाइट आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि सिक्योर वेबसाइट है। जस्ट आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे और आपको जस्ट यहाँ पे देखना है कि online application form submission for JEE 2024 में आपको मिल रहा है। तो कुछ इस टाइप से आप अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हो।
तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि रजिस्ट्रेशन नंबर, एप्लीकेशन नंबर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन हो चुका है मेरा। तो अगर आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, फ्रेश कैंडिडेट हो, अभी जस्ट अप्लाई ही कर रहे हो, तो जस्ट आपको फ्रेश कैंडिडेट पे जाना है। फ्रेश कैंडिडेट के बाद जाने पर आपको यहाँ पे दिख पा रहा होगा कि जो फीस है वो 300 फॉर जनरल OBC के लिए है, SC ST के लिए 200 है, ओके, और प्लस बैंक चार्जेस लग सकते हैं। अगर जो भी बैंक के चार्जेस होंगे वो आपको देना पड़ेगा। यहाँ पे जो है नीचे जाना है और भी नीचे जाओगे तो आपको यहाँ पे एग्री का बटन आएगा। एग्री का बटन जैसे क्लिक करोगे आपको एक दूसरा इंटरफेस ओपन होगा, जो एक फॉर्म का ओपन इंटरफेस होगा फॉर्म भरने का। आपको just name, father name, mother's name, date of birth, gender, ये सब क्लिक कर लेना। यहाँ पे ये सेलेक्ट कर लेना है और फिर फ़ोन नंबर वगैरह और कैप्चा डाल के यहाँ पे सबमिट कर देना। ऑलरेडी मैंने रजिस्ट्रेशन कर लिया तो मैं बैक जाऊँगा। बैक जाने के बाद जो है, बैक जाने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। आपको अपना रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड और सिक्योरिटी पिन जो ये आपको कैप्चा दिख रहा है वहाँ पे डालना है और लॉगिन कर लेना है, साइन इन कर लेना है। उसके बाद जो है सारा प्रोसेस आपको पेमेंट वगैरह यहाँ पे आपको कर लेना है। जैसे ही आप पेमेंट करोगे आपको एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म डाउनलोड करके रख लेना अपने पास। जब एडमिट कार्ड रिलीज़ होगा उसका बहुत इंपॉर्टेंट होगा, तो रजिस्ट्रेशन जो फॉर्म डाउनलोड करोगे उसको आप अपने पास रखना, कभी कहीं गुम मत करना। या फिर आपने जो पासवर्ड और फिर आपका जो रजिस्ट्रेशन आईडी मिला है उसको आप हमेशा याद रखे रहना। तो इस तरीके से आप यूपी पॉलिटेक्निक के लिए अप्लाई कर सकते थे और ये बिहार के लोग, हर जगह इंडिया से कहीं के भी लोग हैं वो अप्लाई कर सकते हैं और कोई भी लोग अप्लाई कर सकता है। अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।